भाई आज आपके लिए एक बेहतरीन टॉपिक लेकर आया हूं जिसके बारे में शायद आपने पहले ना सुना हो। टॉपिक का नाम सुनो पहले, suffix एंड prefix. अब आप कहेंगे ये क्या भला है? अरे भाई english स्पीकिंग में जोरदार चीज है ये, इसके बिना तो english की आप ख्वाबों ख्यालों में जो है एक्सपेक्टेशन भी नहीं कर सकते हैं। आज मैं आपको कुछ suffix सिखाऊंगा जैसे कि एबल, फुल, लेस, ले, पता नहीं क्या क्या है, और कुछ prefix सिखाऊंगा जैसे pre, bi, de, dis, anti, sorry anti और एक्स। अब ये english में कैसे यूज होते हैं, इनके जरिए आप कैसे अपनी अंग्रेजी को सुधार सकते हैं, ये सारी चीजें सीखने के लिए इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। घड़ी नहीं है आज, टाइम पर मिल जाए। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। और आज के दिन मैं आपको सिखाता हूं suffix एंड prefix. अब आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी डेफिनेशन दे देता हूं ताकि पहले क्लियर हो जाए टॉपिक है क्या। देखो, suffix उन शब्दों को कहते हैं जो अंग्रेजी के किसी भी शब्द के बाद यानी उनके पीछे लगकर एक नया शब्द बनाते हैं। ये पांचों हैं जिन्हें मैं आज आपको सिखाऊंगा। ये अंग्रेजी के वर्ड के पीछे लग जाएंगे, बाद में लग जाएंगे और नई चीज बनाएंगे। और prefix कहते हैं वो वर्ड जो अंग्रेजी के शब्दों के पहले लगते हैं, शुरू में चिपक जाते हैं और एक नया वर्ड बनाएंगे। तो ये सारे prefix है, ये भी आज मैं आपको सिखाऊंगा। तो बाद में लगने वाले suffix, पहले लगने वाले prefix, ठीक है। आओ एक एक करके सीखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं एबल की। एबल, अब सुनो इसका हिंदी में क्या मतलब होता है, पहले सुन लो। एबल का हिंदी में मतलब होता है लायक, ठीक है। जैसे खेलने लायक, पढ़ने लायक, सोने लायक, नहाने लायक। तो ये जितने भी वर्ड है ना, खेलना, कूदना, पढ़ना, लिखना, इनके बाद बस ये एबल चिपका दो, लायक बन जाएगा। एग्जाम्पल देखो, जैसे यहां पर देखेंगे एग्जाम्पल, रीडेबल, रीड में एबल जुड़ गया, बिना स्पेस के जोड़ देना है। ब्रेकेबल यानी तोड़ने लायक, रीडेबल यानी पढ़ने लायक। ऐसे ही डी आर I N के, ध्यान देंगे, D R I N K, drink मतलब होता है पीना, और इसी में जोड़ दो एबल इसके पीछे, और मिलाकर क्या बना, पीना, ड्रिंक और एबल, ड्रिंकेबल, तो हो गया पीने लायक, पीने लायक जुड़ गया, ठीक है। तो इस तरह से आप नए नए शब्द बना सकते हैं। जैसे पानी पीने लायक नहीं है, so simple, water is not drinkable, drinkable, देखो लो जुड़ गया, वाटर इज नॉट ड्रिंकेबल। अरे यार खाना खाने लायक है, फूड इज ईटेबल। अरे यार वो फिल्म देखने लायक है, द मूवी इज वॉचेबल, ऐसे सही है। This video is also shareable, share मार दो, शेयर करने लायक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला वाला है फुल, एफ यू एल। अब इसका मतलब क्या होगा? फुल का हिंदी में मतलब होता है भरा हुआ, भरा हुआ।
अब यह आप किसी भी अंग्रेजी के शब्द के बाद जोड़िए वो भरा हुआ हो जाएगा। जैसे एग्जांपल देता हूं, जैसे यहां पर देखिए कुछ एग्जांपल है, हेल्पफुल, जॉयफुल। हेल्पफुल मतलब हेल्प से भरा हुआ, जॉयफुल मतलब मजे से भरा हुआ, ब्यूटीफुल मतलब ब्यूटी से भरा हुआ, वाटरफुल मतलब पानी से भरा हुआ। तो कोई भी चीज किसी से भरी हुई हो, लबालब हो, उसके पीछे एक suffix लगा दो, फुल हो जाएगा, वो खूबसूरती से भरी हुई है। तो किससे भरी हुई है? ब्यूटी से। तो simply she is beautiful, beautiful, ये लो जी हो गया, है ना। ये यार ये जगह तो बहुत मजे से भरी हुई है, बड़ा मजा आ रहा है, द प्लेस इज जॉयफुल। तो कोई भी चीज, जैसे दिस वीडियो इज नॉलेजफुल, ये वीडियो नॉलेज से भरी हुई है, नॉलेजफुल, ऐसे। तो कोई भी चीज किसी चीज से भरी हुई होगी उसके पीछे फुल लगा देंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला वाला है लेस। लेस आप सुनो ही बड़े काम का है। लेस का हिंदी में मतलब होता है बिना, बिना। जब भी कोई चीज किसी के बिना हो, बिना, तो वहां पे उस वर्ड के पीछे लेस लगा देंगे। एग्जांपल देता हूं, जैसे कि यहां पर कुछ काम के एग्जांपल है वायरलेस, ब्रेथलेस, है ना। वायर का मतलब क्या होता है? तार। अब इसी में लेस जोड़ दो, वायरलेस, बिना तार का। ओ भाई देखो मेरे पास है ना ये, आ, ये है, ये देखो, ये तो है तार वाले, है ना, लेकिन ये कैसे काम करते हैं? बिना तार के। भाई ऐसे कानों में लगा लो, कोई तार नहीं चाहिए। तो बिना लेस, वायरलेस, ये वायर वाले, ये वायरलेस है ना। ये देखो ये पेन क्या है? इंक है इसके अंदर, लेकिन इस पेन के अंदर, इस पेन के अंदर क्या है? तो इससे चलता है, इंक नहीं है, इंकलेस, इंकलेस। ऐसे ही अगर मैं कपड़े पहने हुए हूं तो क्या हूं? ड्रेस वाला, ड्रेस पहने हुए हूं। और बिना कपड़ों के ड्रेसलेस, बिना इज्जत के मैनरलेस, बिना शर्म के शेमलेस, ऐसे। तो जहां पर भी बिना लगाना हो वहां पर लेस लगा देंगे। चलिए, तो जैसे मुझे कहना है अरे यार वो तो लड़का ना बेशर्म है, बिना शर्म का, शर्म ही नहीं है उसमें। सो ही इज शेमलेस, शेमलेस, ये लो जी, ही इज शेमलेस, वो शेमलेस है, शर्म नहीं है। तो इस तरह से ब्रीथलेस, जिसमें सांस ना हो, यानी मर गया, टपक गया, ही इज ब्रीथलेस, भाई इसके अंदर सांस नहीं है, बिना सांस का ही है। चलो नेक्स्ट वाला है ली। अब ली का क्या मतलब है भाई? बड़ा प्यारा सा मतलब है। ली का मतलब होता है से, से, जैसे प्यार से, अच्छे से, तेजी से, जोर से, धीरे से, इन सब में से लगाएंगे तो एल वाई ली लग जाएगा। एग्जाम्पल देखो बच्चों, जैसे कुछ एग्जाम्पल है स्वीटली, फास्टली, स्लोली। अब स्वीट का मतलब क्या होता है? मीठा, लेकिन ली जोड़ दो इससे, मीठेपन से, मिठास से। स्लो का मतलब क्या होता है? धीरे, एल वाई जोड़ दो ली, स्लोली, धीरे से। तेज का मतलब क्या होता है? फास्ट, एल वाई जोड़ दो, फास्टली, तेजी से।
जैसे वो तेजी से जा रहा था, भाई बड़ी तेजी से जा रहा था। अब ये से के लिए क्या लगाए? कुछ नहीं, फास्ट में एलवाई जोड़ दो, एक suffix लगा दो। He was going, he was going fastly, fastly हो गया। देखो एग्जांपल में भी लिखा हुआ है फास्टली, स्लोली, स्वीटली। ऐसे उसने गुस्से से पूछा, गुस्से को क्या पूछ बोलते हैं? एंगर। अब गुस्से से एंग्रीली, ऐसे सही है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला वाला है नेस। नेस नहीं नहीं, नेस कॉफी की बात नहीं हो रही है। नेस, नेस का मतलब होता है पन, पन। जैसे मीठापन, कड़वापन, ऊंचापन, लंबापन, पतलापन, ये पन। चलो एक एग्जांपल देखो, कुछ एग्जांपल यहां पे मैंने लिखे हैं। जैसे काइंडनेस, टायर्डनेस। अब टायर्ड का मतलब क्या होता है? थका हुआ, तो थकापन, थकान, ऐसे टायर्डनेस। मीठापन, स्वीट का स्वीटनेस, है ना। कड़वापन, बिटर का बिटरनेस, ऐसे टॉलनेस, लंबापन, है ना। मोटापन, थिकनेस, ऐसे। तो आप बहुत सारे बना सकते हैं। जैसे मुझे इसकी मिठास यानी इसका मीठापन अच्छा लगता है, so I like, I like its sweetness, sweetness, ness जुड़ गया देखो स्वीट में, तो मीठापन, सही है ना। चलिए गाइस अब दोस्तों आगे बढ़ेंगे और कुछ नए शब्द सीखेंगे। ये है prefix, है ना। अब अब suffix तो हमने सीख लिया। suffix किसे कहते हैं? जो शब्द पीछे लगते थे, बाद में लगते थे। अब ऐसे शब्द जो शुरू में लगेंगे उनकी बात करेंगे, तो उन्हें कहते हैं prefix. आइए शुरुआत कर देते हैं। अब ये सारे बाद में लग रहे थे, एबल बाद में जुड़ा ड्रिंक के, फुल बाद में जुड़ा ब्यूटी के, एस जो है लेस बाद में जुड़ा शेम के, सब बाद बाद में जुड़े ना। अब पहले जुड़ेंगे। पहला आ रहा है प्री। अब प्री का मतलब क्या होता है सुनो, प्री का मतलब होता है पहले। ले भैया, ये जुड़ते भी पहले ही है, इसमें भी प्री आ रहा है और इस प्री का मतलब भी हमने जान लिया पहले। चलो देखते हैं, जैसे यहां पे दिखाता हूं प्री का कुछ, कुछ प्री के example. Pre wedding, pre exam. अब देखो वेडिंग का मतलब क्या होता है? शादी। लेकिन शादी से पहले शादी जैसा कोई समारोह, प्री वेडिंग। आजकल प्री वेडिंग शूट, शूट चलते हैं। प्री वेडिंग शूट मतलब जो शादी से पहले शूट हो। ऐसे ही एग्जाम, एग्जाम का मतलब क्या होता है? परीक्षा, प्री एग्जाम यानी परीक्षा से पहले होने वाले एग्जाम, परीक्षा जैसे। ऐसे ही बोर्ड होता है, प्री बोर्ड, बोर्ड से पहले जो आता है। तो कोई चीज किसी चीज से पहले आए वो प्री हो जाती है। भाई कल पार्टी है, भाई आज भी पार्टी है, अच्छा तो कल वाली तो कल होगी, लेकिन उससे पहले कौन सी आज की, तो आज की पार्टी क्या कहलाएगी? Pre party. जैसे मुझे कहना है कि मैं एक पहले पैसे देने वाला कनेक्शन मैंने लिया हुआ है, जिसमें पहले पैसे देने होते हैं, बाद में कॉल वॉल कर पाते, पहले रिचार्ज करो फिर कॉल होगी। तो क्या है? I have a prepaid, prepaid connection, कनेक्शन। लो जी, I have a prepaid connection. अब प्री क्यों लगाया? क्योंकि पहले पेड, पहले देना। चलो आगे बढ़ते हैं। बाय, अब देखो बाय का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दो। लो जी, बाय का मतलब दो। आओ एग्जांपल देता हूं। जैसे यहां पर बड़े ध्यान से देखेंगे आप लोग, बाय मंथली, बाय पार्टीजन, ठीक है ना। देखिए बाय मंथली, मंथली का मतलब क्या होता है? हर महीने, और बाय मंथली हर दो महीने में। ओ भाई साहब, इसी तरीके से बाय ईयरली हर दो साल में, बाय आवरली हर दो घंटे में। तो जहां पर भी ये चीज आप जोड़ देंगे वो दो हो जाएगी। अब जैसे कि मुझे हर दो महीने में पैसे देने हैं, so very simple, I have to, I have to pay bi monthly, bi monthly. लो जी, मुझे हर दो महीने में पैसे देने हैं, बाय मंथली हो गया। चलो एक और देखते हैं, डी। अब ये डी क्या है? ये बड़े काम की चीज है, बड़े ध्यान से देखेंगे। डी का मतलब होता है खत्म कर देना, खत्म करना। देखो भाई, कोई भी चीज जब लाइफ में उसको एंड करना हो तो उसके वर्ड में आप डी लगा दीजिए, हो गया एंड। दिखाता हूं कैसे। देखो जैसे यहां पर एग्जांपल देखेंगे बड़े ध्यान से, डीएक्टिवेट, कोई चीज एक्टिवेट थी उसको खत्म करना है, डी लगा दो, डीएक्टिवेट। कोई इंसान मोटिवेट था, बहुत ज्यादा अच्छा चल रहा था, उसकी लाइफ अच्छी चल रही थी, तो हमने उसको क्या कर दिया, हमने उसको डीमोटिवेट कर दिया, मोटिवेट को डीमोटिवेट कर दिया, यानी उसके मोटिवेशनल जो थी अंदर का मोटिवेटपन जो था वो खत्म कर दिया, डीमोटिवेट कर दिया। तो इस तरह से लाइफ में किसी भी चीज को खत्म करना उसके आगे डी लगा दो। चलो अब डायरेक्टली एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे वह, जो है उसके अंदर का जो मोटिवेशन था, मोटिवेट था, वो मैंने खत्म कर दिया। So I made him, I made him, मैंने उसे कर दिया डीमोटिवेटेड, डीमोटिवेटेड। तो आप सोचिए कोई भी चीज और उसमें डी लगाकर देखिए, यानी वो उस चीज उसमें खत्म हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है डिस। देखो ये भी डी जैसा ही काम करता है, बस ये क्या करेगा, ये उस वर्ड को उल्टा कर देगा, उल्टा। देखिए वर्ड को उल्टा कर देगा, डिस। जैसे ईमानदार ऑनेस्ट, अब इसका उल्टा बनाना है, बेईमान। अब आप बेईमान की इंग्लिश सोचोगे, आप मत सोचो, आप ईमानदार की इंग्लिश में डिस लगा दो, डिसऑनेस्ट। कोई क्वालिफाई हो गया, अब उल्टा करना, नहीं हुआ जी नहीं हुआ, डिसक्वालीफाई, है ना। आपका मोबाइल चार्ज हो गया, अब उल्टा करना है, चार्जिंग खत्म हो रही है, डिस्चार्ज, डिस लगा दो। ऐसे ही कुछ एग्जांपल यहां पर लिखे हुए आप देखिए, डिस्काउंट, डिसलाइक। जैसे मैं उसे पसंद नहीं करता हूं, so I don't like him, लेकिन अगर मैं डोंट ना लगाऊं तो लाइक को ही उल्टा कर दूं, मैं उसे नापसंद करता हूं तो डिस लग जाएगा, I dislike him, I dislike him. लो जी बन गया आई डिसलाइक हिम, सिंपल। अगला वाला देखेंगे, आंटी, आंटी नहीं एंटी, इसे कहते हैं एंटी, ये बहुत काम का है। एंटी का मतलब सुनो क्या होता है, एंटी का मतलब होता है भैया दुश्मन।
दुश्मन। कोई भी किसी का अगर दुश्मन बनाना है तो उससे पहले एंटी लगा दो, बस। जैसे कुछ एग्जांपल देखो, यहाँ पे बड़े काम काम के हैं। Anti mosquito, anti virus, mosquito बोले तो मच्छर, मच्छरों का दुश्मन एंटी मॉस्किटो है ना। वायरस, वायरस का दुश्मन एंटी वायरस, एंटी नेशनलिस्ट यानी कंट्री का दुश्मन, विरोधी, ऐसे। तो ऐसे बहुत सारे शब्द बनते हैं भाई, ठीक है। अब जैसे कि मुझे जो है आ, मुझे ना पानी का कोई दुश्मन स्प्रे दे दो भाई, पानी बहुत आ रहा है, हमारे घर से पानी टपक रहा है, मैं मारूं तो पानी बिल्कुल सूख जाए। सो आई वांट, बड़े ध्यान से देखेंगे, आई वांट, मुझे चाहिए an anti water spray, anti water spray. लो जी, मुझे एक एंटी वाटर स्प्रे चाहिए जिसका पानी पे पानी पानी पे कोई मतलब जिस पर पानी का कोई असर ना हो, पानी का दुश्मन हो ये। तो अब आप किसी भी चीज को लगाइए, एंटी sartaz sir यानी sartaz sir का दुश्मन, जो कि कोई है ही नहीं भाई, बहुत बहुत मैं लकी पर्सन इस मामले में। अगला वाला एक्स, ओह ये तो अरे वो तो भाग गए दो, तो उनका तो दिल दुख गया, बैठ जाओ यहीं बैठ जाओ। अब सुनो एक्स, एक्स का मतलब होता है भाई पूर्व यानी पुराना, जो पहले था अब नहीं है, पुराना, जो पहले था पूर्व अब नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पे यहां कुछ एग्जाम्पल है, ex boyfriend, ex president, ex doctor, ex teacher, यानी जो आप पहले थे या कोई पहले था अब उस पोस्ट पे नहीं है, तो आप उनके नाम से पहले एक्स लगा दीजिए, भाई ये मेरे teacher हैं और ये मेरे एक्स teacher हैं, यानी ये हैं, ये रह चुके हैं, अब नहीं है, ठीक है। तो एक्स teacher, ये बॉयफ्रेंड है, ये नहीं है, एक्स बॉयफ्रेंड पहले थे, ये हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री अब नहीं है, एक्स प्रेसिडेंट, इसी तरीके से। जैसे मुझे कहना है वो हमारी क्लास के पुराने teacher है, so he is the ex teacher, ex teacher of my class, of my class, वो मेरी क्लास के एक एक्स teacher है, है ना। तो भाई साहब कुछ इस तरह से आप यहां पे शब्दों को बना सकते हैं। चलिए अब एक मिनट के अंदर जल्दी से आपको ये सारी चीजें रिवाइंड कराता हूं और उसके बाद होमवर्क दूंगा, बिना होमवर्क के जाना नहीं भाई, ध्यान से देखना, ठीक है। भैया देखो यहां पे है suffix और prefix. suffix उन शब्दों को बोलते हैं जो अंग्रेजी के किसी भी शब्द के पीछे यानी बाद लग के नया शब्द बनाते हैं, जैसे एबल लायक, रीडेबल, ब्रेकेबल, फुल भरा हुआ, ब्यूटीफुल, हेल्पफुल, जॉयफुल, लेस किसी चीज के बिना, वायरलेस, ब्रीथलेस, शेमलेस, एलवाई यानी से, जैसे स्वीटली, फास्टली, स्लोली, प्यार से, धीरे से, तेजी से, नेस यानी पन, जैसे काइंडनेस, टायर्डनेस, स्वीटनेस, मीठापन, कड़वापन। अब यह है prefix जो पहले लगेंगे, जैसे प्री, प्री का मतलब होता है पहले, प्री वेडिंग, प्री एग्जाम, शादी से पहले, एग्जाम से पहले। बाय, इसका मतलब होता है दो, बाय मंथली या बाय पार्टीजन, जैसे बाय मंथली दो महीने में। डी, जिसका मतलब होता है जो है खत्म करना, डीएक्टिवेट, डीमोटिवेट, इसके अंदर के मोटिवेशन को खत्म कर देना या इसे बंद कर देना। डिस, जिसका मतलब होता है उल्टा ही किसी भी शब्द को उल्टा बना देता है, जैसे कनेक्ट को डिस्कनेक्ट कर दिया, लाइक को डिसलाइक कर दिया, ये उसका उल्टा हो गया। एंटी का मतलब होता है दुश्मन, जैसे एंटी मॉस्किटो मच्छरों का दुश्मन, एंटी नेशनलिस्ट देश का दुश्मन। एक्स का मतलब होता है पुराना, एक्स बॉयफ्रेंड पुराना boyfriend, ex girlfriend, ex teacher और एक्स ये वो। तो suffix और prefix याद रखना। चलो भाई, अब आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क है जो आपको करना है, प्लीज यार करके जाना, ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं है। यहां पर आप कुछ suffix और कुछ prefix देख रहे हैं, चार ही हैं जिसमें दो suffix है दो prefix है। आप इन्हें खुद ही पहचानिए कौन सा suffix है कौन सा prefix है, और इन्हें लेकर आपको एक एक सेंटेंस बनाना है, यानी टोटल चार सेंटेंसेस बनाने हैं अपनी मर्जी से, कुछ भी है ना, कोई भी जो दिमाग में आए। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर पोस्ट कर देना। देखिए इनकी हिंदी नहीं बतानी है आपको, इनको लेकर सेंटेंस बनाने हैं, ये ध्यान रखिएगा। वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर पोस्ट कर दीजिएगा, मैं आपके आंसर को लाइक जरूर कर दूंगा, ठीक है ना, प्लीज कीजिएगा जरूर। और हाँ, आप खरीद सकते हैं मेरा super basic English speaking course जो कि बहुत ट्रेंडिंग में चल रहा है, और उसको खरीदने के लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाउनलोड कीजिए मेरा एप्लीकेशन प्ले स्टोर से grammar वाला, और वहां से भी आप इस कोर्स को खरीद सकते हैं। दस दिनों का कोर्स है, दस दिनों में बेसिक क्लियर करने के लिए, सिर्फ उनके लिए जिनको बेसिक क्लियर करनी है, एडवांस वालों के लिए नहीं है ये, ठीक है। और इस वक्त डिस्काउंट चल रहा है, टू नाइनटी नाइन प्राइस है, लेकिन हाफ रेट में मिल जाएगा आपको अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करते हैं एस एस फाइव जीरो। अब जाओ इस वीडियो को सबके साथ शेयर करना, जाते जाते एक टुच्चा मुच्चा कुच्चा पुच्चा सा लाइक देकर जाना।